हलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टू मैं यूट्यूब चैनल तो गाईज आज मैं आप लोगे साथ में शेयर कर रही हूँ एक होमेड सीरम जो की बहुत जादा अच्छा काम करता है गाईज अलग-अलग लोगों को इसके से रिलेटीड अलग-अलग प्रॉब्लम्स होती है और सा बहुत जादा टाइम जो है फोन या फिर तीवे के साथ स्पेंड करते हैं जिसकी वज़े से हमारे चौह हो जाते हैं और चौह गौलर होते हैं हमारी सिकन के कलर से जो ठोड़ा डाक कलर होता है हमारी आइस के साइड में वह डाक सरकल कहला तो गैसरेम तो इसे रिमूव करन नहीं किया कि समान इसके लिए चाहिएगा तो इसे बनाने से पहले आप से में रिक्वेस्ट करूँगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लेना और वैल आइकन को भी प्रेस कर लेना ताकि जो आने वाल कर सकते हैं और जो मैं आपके साथ में शेयर कर रहे हूं जितना बनारी हूं यह दस से बारा दिन के लिए ईजी ली हो जाएगा विकास इसकी क्वांटिटी जो है ना वह बहुत कम होती है बहुत सादा कम इस्तेमाल होता है यह इस तरीके से मैंने ले लिया है यहां पर तो वो भी इसमें इस्तेमाल कर सकते हैं और इसके बाद में जो लास इंग्रिडेंट है वो है यहां पर विटमिन E का कैपसूल है और मैंसे साइट से काट के इसका जो जैल होता है वो इसे पूरा का पूरा एड़ कर लूँगी इसमें गैस इसमें बहुत जादा जैल नहीं चार-पांच बुन निकलता है तो मैं वो पूरा इसमें एड़ कर रही हूँ आप देख सकते हैं कि इस तरीके से मैंने इसमें एड़ करके और इसे एकदम अच्छे से बारीक से अच्छे से मिला लेना है सारा समान एक दूसरे में अब्ज़ॉर्ब हो जाए तो मैं यहां प तो आप देख सकते हैं ये कुछ इस तरीके से बनके यहां पे त्यार हो गया है और इसी तरीके से आपको बना लेना है और इसे आप 15-20 दिन के लिए बना के भी फ्रीज में स्टोर करके रख सकते हैं किसी बॉटल में या कंटेनर में तो इस तरीके से लेना है और इसे इस इस बहुत थोड़ी सी क्वांटिटी लेनी है जितना मैंने आपको इहां पर दिखाया इतना ही लेना है और अपने अंडर आइस पर यानिकी जहां पर आपको डाक सरकल की प्रॉब्लम है वहां पर आप इसे लगाएं और पांच मिनट तक अच्छे से मसाज करें जिस तरीके से मै आपकी स्किन में यह जो प्रोड़क्ट है ना यह अब्जॉब हो जाए अच्छे से तो इस तरीके से इसको लगाना है सो उमीद करती हूँ कि आपको यह मेरा वीडियो पसंद आया होगा और हैल्फल रहा होगा सो मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ तब तक के लिए झाल